Welcome back, मैं हूँ आपका दोस्त विपन and today we're going to start हमारे 15 जनवरी के important current affair कोई भी आपको doubt लगा तो comment box में पूसकते हो भई अगर pdf चाहिए तो sbm tutors telegram पर हमारा channel है उसको follow कर सकते हो और अगर new judeo हो हमारे channel के साथ प्लीज वीडियो को like करना और channel को subscribe करना और दोस्तों के शेयर करना अगर वीडियो अच्छी लगे तो तो करते हैं start भई अब देखेंगे हमारे जो अभी हमारे important day थे इस मन्त में हम celebrate कर रहे हैं भई उनके बारे में एक जनवरी को हमने celebrate किया Global Family Day 2023 में जो के इंडिया में हमारे डिफेंस के सेक्टर में काम करती है जैसे के प्रित्वी आपने सुना होगा प्रित्वी 2 नाम की हमारे जो मिसाइल हमने कल पर सो रिड की थी वो भी जो डिवेल्प की गी है बाए थी डियाडियो जो कि Defense की वील्ड में जो भी हमारे काम होंगे वो करेगा DRDO जो कि एक जनबरी 1958 को existence में आया था भई समझे उसके बाद में हमारी 4 जनबरी को celebrate करते हैं World Lewis Brails Day में लिए जो Lewis Brails थे उनके दवारा एक language inventor की गई थी वार्दी जो blind people के लिए उसे कहते हैं Braille Language So that's why उनकी जनबरी थी को has a world Lewis Brails Day के रूपे हम जानते हैं Only 4 जनबरी अब आपको दिखाई दे रहा होगा यहाँ पर 3 जनबरी को जहीं बाई कुछ नहीं है 3 जनबरी को हमारा कोई डे नी था important लेकिन हमारी जो 108 नंबर की Indian Science Congress हुई थी नागपूर में कब हुई थी तीन जनबरी से लेकर जिसकी theme क्या थी Science and Technology for the Sustainable Development with the Boom and Empowerment So important है आपसे डिरेक्ट पूछ सकते हैं जो इंडिया की Science Congress हुई थी कहाँ पर हुई थी ते नागपूर में हुई थी जो इसकी theme क्या है Science and Technology for the Sustainable Development with the Boom and Empowerment समझे So next चलते हैं यहाँ पर 5th January को हम celebrate किया हमने National Birthday ठीक है जी सो भी जानते हो टीन ही एक हमारे ecosystem को balance रखने के लिए काम करती है So that's why उसको हम commemorate करते है as a National Birthday So इतना हमारे लिए important नहीं है भाई Next यहाँ पर 6th January को हम celebrate किया हमने World Day for the War Orphans जैसे के Ukraine and Russia के बीच में वोर चल रही है So वहाँ पर बहुत से हमारे बच्चे होंगे जो अपने parents को खोचुके होंगे So mainly उनको commemorate करने के लिए कैसे हम उनको उनके rights प्रवाइड कर सकते हैं यहाँ पर बातचीत करेगा United Nation Next वही 8th January को यहाँ पर Earth Rotation Day क्योंकि जो यहाँ पर anniversary हम commemorate करते हैं वही mark करते हैं जो एक फ्रांस के physicist थी Lyon उकोल्ट जोनके दवारा 1851 में प्रूव किया गया था भी जो अर्थ है वो सूर्ज के round तो revolve करती करती है अपने axis के account भी जे revolve करती है So उन्होंने बताया था That's why उसको हम commemorate करते हैं as the Earth Rotation Day Then 9th January Most important day है भाई क्योंकि यहाँ पर एक हमारी meet हुई थी means कि 70th प्रवास्ती बारती दिवस को हमने celebrate किया कहाँ पर इंदोर इंदोर हमारी important city है क्योंकि यह हमारी स्वच्ता को लेकर जो सबसे cleanest city है इंडिया की तो देखिए NRA Day क्यों relate करते हैं अभी विद्धी महातमा गंदी जी क्योंकि वो 9th January 1956 को 1915 को जो South Africa से इंडिया लोटे थे तन इंडिया में आने के बाद उन्होंने हमारी इंडिया में सावरबती आश्रम बढ़ाया इंदी एहमदाबाद देन उसके बाद में चमपारण मूवमेंट देन एहमदाबाद मिल स्ट्राइक देन खेडा मूवमेंट और साथी में और जो International Congress में उनके जो steps थे जो important हमारी आने वाले टाइम में independence के लिए important बने Qt India Movement जैसे आपको सभी को पता होगा ठीक है जी जो जिसका slogan क्या था Qt India Movement का India Movement का slogan क्या था हमारा do and die next यहाँ पर theme क्या है जो हमारा 17th हम प्रवास्ति बारती दिवस को celebrate कर रहे हैं इंदोर में So आपको बता भी अब इंडिया का best time स्टार्ट हो चुका है आने वाल टाइम में हम bishop guru बनेंगे सो उसके और अग्रेशर है साथ ही में जो हमारे साथ partner करेंगे उनके जहां पर promote करने को लेकर क्योंकि हमारे इंडिया और रिजन लोक हमारे international level पर फैले हुए है उनको हम इकठा करने की कोशी कर रहे हैं यहाँ पर जैसे देखो इसके जो chief guest कौन थे भाई डक्टर मुहमद इर्फान अली जो के president है कहा के गवाना के जो के एक South African continent की country है ठीक है जी next अब चलते हैं हम 10th जनबरी को हमने celebrate किया World Hindi Day क्योंकि जो हम commemorate करते हैं भई जो first world Hindi conference हुई थी 1975 में कहाँ पर नागपूर में जो नागपूर यहाँ पर भी आ चुका नागपूर में द्यान लखना जो 108th नंबर की हमारे Indian Science Congress हुई है अब देखो जो हमारे 12th होगी अब इसको हम 15th February से लेकर 17th February तक इसको celebrate करेंगे बनाएंगे World Hindi Conference को कहाँ पर हिंदी फीजी जो कहें external जो फोर्न लिस्टर है वहाँ पर जाएंगे और साथी में फीजी की government है और साथी में Google का भी यहाँ पर एक सहजोग है भई इसकी theme क्या है हिंदी traditional knowledge to artificial intelligence और एक चाहिए आपको बताना चाहूँगा जैसे कि हमारा World Hindi Day हम celebrate करते हैं 14 जो 10 जनबरी को जो हमारा जो Indian means कि National Hindi Day हम celebrate करते हैं भई Hindi Day on the 14 September समझे बत अब चलते हैं next 11 जनबरी को हमने celebrate किया means कि commemorate किया to the death anniversary of a minister जो हमारे प्राइम निस्टर थे पहले लाड बहादूर शास्तरी 1965 में हमारी इंडो पाकिस्तान वोर होई थी दन उसके जो अगले साल 1966 में जो रशिया गए थे इंदी उजवेकिस्तान ताशकंत में एक agreement हुआ था जो कि युद्ध को लेकर दन उसके बाद में इनके खाने में कुछ मिला दिया गया अभी दक नहीं पता चला प्रोपर ली इनकी वहाँ पर death हुई थी जो बिजे गाट है दिल्ली में इनको ही commemorate करता है साथी में हमने National Human Trafficking Awareness Day साथी में Road Safety Week को सेलिब्रेट किया from the 11th जनबरी से लेकर 17 जनबरी तक दन हमरा 12 जनबरी को Most important day है National Youth Day हम सेलिब्रेट करते हैं to commemorate the birth anniversary of Swami Vivekanandji आपको बता होगा जी उन्होंने के दोरा राम क्रिशना मिशन को स्टार्ट किया गया था जो उनके गुरू थे उनका नाम क्या था राम क्रिशना और 1893 में शिकागो में एक कॉन्फरेंस होई थी वहां पर उन्होंने lecture दिया था represent किया था इंडिया को ठिक है अब देखो जो 26 नंबर का नेशनल जूत फेस्टिवल हमने celebrate किया कहाँ पर हुबाली एंड दरबाद मी जो कि ट्विन सिटीज हैं कहाँ पर है इंदी करनाट का यहां पर हमारे प्राइम निस्टर के दवारा निंदर मोदी के दवारा इसको नेगुरेट किया गया थीम क्या है यहां पर हमारा विकासित यूबा विकासित वारत अगर यूबा हमारा develop होगा दन हमारा देश भी develop होगा और बै करनाट का न जो हमारे प्रिविएस येर 22 में भी न्यूज में था क्योंकि जो हमने जोगाडे celebrate किया था इंदी में सूरू करनाट का कब celebrate करते हैं अभी हम जोगाडे only 21 जून को so next चलते हैं अब 14 जनबरी National Army बैटरन डे हमने celebrate करेंगे ठीक है किया हमने और 15 जनबरी को हमने celebrate कर रहे हैं आज इंडियन आर्मी डे अब देखो इंडियन आर्मी डे हम क्यों celebrate करते हैं जो हमारे इंडिया के जो फर्स्ट अफ्टर दी इंडिबेंदेंस जो हमारे जर्नल केम करियापपा के द्वारा ओथ चार्ज की गई थी और के जो इंडियन आर्मी की और जो उन्होंने रिटार्मेंट ली थी ओन दी 14 जनबरी नेक्स्ट यर उस दिन हम कमेमरेट करते हैं नेशनल आर्मी बेटरन डे और 15 जनबरी को ऐजा इंडियन आर्मी डे इंडियन एर फोर्स डे कब सेलिबेट करते हो बै ओन दी 8 अक्तूबर जो इंडियन नेवी डे ओन दी 4 दिसंबर तुक मेमरेट दी ओपरेशन ट्राइडेंट अगेस दी पाकिस्तान नेक्स्ट जनबरी को हम सेलिब्रेट करेंगे नेशनल स्टार्ट अप डे आपको बता होगा DPIIT एक डिपार्टमेंट इंडिया में जो स्टार्ट अप की रैंकिंग देगी यही देगी और 22 बाइस में जो स्टार्ट अप एको सिस्टम की रैंकिंग आई थी वहाँ पर गुजराहात अट करनाट का रहे थे टोप पर नेक्स्ट बई 18 जनबरी को हम सेलिबरेट करते हैं नैशनल इम्मुनाइजेशन डे आपको पताऊगा जो इंदर दुनुष नाम का एक कैम्पेन स्टार्ट हुआ था बाइदी गौर्वर्मेंट ओफ इंडिया जो के मेंली कोवेड नाइंटिन को लेकर था उसकी जो वेक्सिनेशन है प्रोपली ओडवर्दी ने प्रवाइड करने को लेकर जिसमें उडिसा ने जो प्रोपली यहां पर फंक्शन किया और अच्छी परफॉर्मेंस के साथ इंदर दुनुष को पूरी तरह इंप्लीमेंट करने वाड़ा हमारा स्टेट स्टेट बना उडिसा चले आगे नेक्स्ट जी यहां पर हम देखेंगे 23rd जनबरी को प्राकरम दिवस के रूप में सेलिब्रेट कर देंगे क्योंकि 1897 में जो हमारे शुवास चंदर बोजिय का जन्म हुआ था इंदी कटक पहले हुआ कर था अंदी बेंगोल प्रेजिडेंसी लेकिन अब तो यह किसके अंडर है उडिसा के अंडर है अब यहां पर प्राकरम दिस हम सेलिब्रेट करते हैं उनके बारे में लेकिन लोंगो वाला इंसिडेंट हुआ था लोंगो वाला तो यहां वह को मेंब्र करते हैं दी राजास्तान ओनली एजा प्राकरम दिस हमें लेकिन अलोबर इंडिया हम 23rd जन्मभरी को सेलिब्रेट करते हैं अजा प्राकरम दिस हमारे अडोप्ट किया था ओन दी 24th जन्मभरी 1950 में Next by 25 जनबरी को National Tourism Day and साथ ही में National Boater Day National Boater Day क्यों celebrate करते हो क्योंकि Election Commission of India इस इस इन हमारा existence में आया था 324 आर्टिकल के अंडर काम करेगा और इंडिया में सभी elections होंगे under the Election Commission of India only जो पंचाइती elections and municipal election को छोड़ कर Then by 26 जनबरी को Republic Day celebrate करते हैं साथ ही में International Custom Day Republic Day क्यों करते हो क्योंकि जो हमारा constitution था All over the India हमने implement किया था उन्दी 26 जनबरी लेकिन अड़ोट कब किया था 26 नवंबर 1949 को अब देखो भई कुछ fact है यहाँ पर 1929 में क्या हुआ एकना लहोर session हुआ था Indian National Congress का लहोर session On the Bank of River रावी Means के जो लहोर है रावी रिवर के किनारे पर बसा हुआ है यह यहाँ पर ना जवाल ना नेरु के द्वारा पूर्ण सवराज की मांग की गई थी सवराज की मांग की गी और उन्होंने बताया भी हम 26 जनबरी 1930 से Independence Day बनाना स्टार्ड करेंगे तब से Independence Day बनाना स्टार्ड कर दिया उन्होंने लेकिन हमें Independence मिली कब Only 15 अगास्त 1947 By the Mountbatten Plan मिली लेकिन जो इस डे की Importance को बनाए रखने के लिए जो हमारा Constitution था जो के हमारा जो 26 नुमबर 1949 इनको Adopt कर लिया गया था उसको हमने पूरी तरह Implement किया In the India Only 26 जनबरी 1950 को So उस डे को हम As a Republic Day के रूप में जानने लगी So पर उपर मुझे लगता है भी आपको history समझा जूकिया Next यहां पर 28 जनबरी को हमने Supreme Court को Found किया था That's why उस डे को हम जानते है The Foundation of Supreme Court Day और Supreme Court के कितने जजजीज हैं भाई 33 जजीजजीज होंगे और एक हमारे होंगे Chief Justice of India जो कोना भाई सी भाई चंदर्चूद Next यहां पर इसके है जो मेंड कहां पर है न्यू दिल्ली में जो हमारी Supreme Court के Then 30 जनबरी को Celebrate करते हैं Martia Day and साथी में Leprosi Day Martia Day क्यों करते हो भाई क्योंकि जो नत्तु लाल गोडसा के दवारा नत्तु राम गोडसा के दवारा गंदी जी को इस दिन मार दिया गया था उस दे को commemorate करते हैं Martia Day के रूब में Next भी सारस नाम का एक campaign स्टार्ट हुआ एक program स्टार्ट हुआ किस government के दवारा तिरपुरा के दवारा जो में ली education program है जो effort है जो सभी encourage करेंगे social and emotional learning को यहां पर जो भी burden बच्चों पर जो stress है उसको कम करने की कोशिश की जाएगी में ली यहां पर education को promote करने को लेकर यह start हुआ था पहले जो अगस्त मंत में last year only 50-40 schools में अब यहां पर properly all over the जो भी government-aided schools होंगे इंदी तिरपुरा वहां पर इसको implement किया जाएगा ठीक है जी चलते हैं यहां पर देखिए अब तिरपुरा के बारे में कुछ fact तिरपुरा हमारी north east states में से एक है जो कि boundary share करेगा विद्धी यहां पर बंगलादेश और साथी में two states of India कौन कौन सी जो है हमारी जहां पर महजोरम और साथी में असाम means कि international boundary अब यहां पर बड़े मैप में देख सकते हो जहां पर यहां पर यहां पर नाचलप्रदेश नागा लेंड मनीपूर मिजोरम यहां पर तिरपुरा और महगालिया जो कि boundary share कर रहा है विद्धी मिजोरम असाम के साथ और इदर के और बंगलादेश के साथ नेक्स्ट बड़े जो जहां पर कुछ इवेंट्स थे जो कि हमारे करंट में थी भी तिरपुरा स्टेट कि यहां पर स्टार्ट किया गया था mission 929 किसके दवारा बड़े लेक्शन कमिशन ऑफ इंडिया के दवारा मेली 92 परसेंट यहां पर कहते बोटिंग को जो टर्न अट लगाने की कोशिश करेंगे नेक्स्ट यहां पर इनके दवारा साइन किया गया था त्रिपुरा स्टेट के दवारा विद्धी एशन डिवार्प्मेंट बैंक के साथ जिसके हेड़कॉर्टर कहां पर है बई इन दी मैनीला फिलिपिन्स में ठीक है जी सो यहां पर फिलिपिन्स जो हमारी कंट्री बनी थी जिसके दवारा फसली इंडिया से ब्रहमोज मिसाइल के लिए एग्रिमेंट हुआ था यहां पर दिखो साइन किया गया 2020 जो 2275 क्रोड का फार दी इंप्रूब्मेंट ओफ दी पावर सेक्टर को पावर दिस्ट्रिउशन को लेकर अर्न विद लर्न याम की स्कीम लॉंच हुई थी दी तृपूरा मेली जो भी बच्चे ड्रोप आउट हो चुके हैं आफ्टर दी कोविड नाइंटीन उनको बापस से स्कूल में लाने के लिए इसको स्टार्ट किया गया देन दस पारह जे एक फस्ट बायो भी लेज इंडिया में जो सेकेंड अफ्टर दी केरला में लाने के लिए नेक्स्ट यहां पर तिरुपूरा ने रैंक किया जो रैंक करता है इंडिया में जो सेकंड अफ्टर दी केरला मिन्स कि जो नेच्चूर रवड है फस्ट नंबर पर केरला है प्रडक्शन को लेकर सेकेंड नंबर पर कोण है तिरुपूरा जो हमारा रवड बोर्ड है वो उसके जो हेड़कोर्टर काहां पर है इंडि केरला कोटिया में इंडि के दोरा एक एमरोब नाम की भी एक पॉर्टल लौंच किया गया था दन दामा दीपा इंटरनेशनल जो बुदिस्ट उनिवस्टि जहां पर बनेंगी इंडि तिरुपूरा जो कि फस्ट बुदिस्ट उनिवस्टि जो कि इंडिया में बनाई जा रही है मेली बुद को खत्म करने को लेकर यह हमारे एक फेस्टिबल है जो कि बर्शिप करते है 14 गोड्स की एक टेंपल बनाया गया था जहां पर 14 गोड्स ब्रादमान है भई कि इनके दोबारा महाराया कृष्णा मांग किया के दोबारा नेक्स यहां पर तिरपुरा के बारे कुछ जो स्टैटिक फेक्ट हैं यहां पर इनकी 60 सीट्स है तन यहां पर हिली स्टेर्ट है यहां पर नोर्थ इस इंडिया में तीनों तरफ से बाउंटरी करेगा विद्धी वंगलादेश और जो कैपिटल है अगर तला यहां पर उधियनता पहले से मुगल गारडन है ठीक है जी तन यहां पर जो अरुधरा सागर शागर सागे कि सबुश्यक्ता पर जैसी को माइनकी Shopify जानते हैं। इंदी तिरुपुरा तू हमारे यहां पर नैशनल पार्क है और फॉर इंपोर्टन यहां पर वाईलाइफ सेंचुरीज है सिपालजला, दन तरिशना गौम्ती, दन रूवा जो मेली अगर नियूज में रहेंगी दन आपके लिए इंपोर्टन बन जाती है, ठीक है जी सो नेक्स चलते है मुगीत फॉस्टिबल, जो खाली में सेलिब्रेट हुआ, कहां पर इंदी माजुली असाम में, अब आपको पता होगा माजुली क्या है भई माजुली एक आईलेंड है कहां पर है, इंदी प्रहंपुत्रा सो जो वर्ल्ड में किसी रिवर के अंदर सबसे बड़ा आईलेंड है उसका नाम क्या है माजुली कहां पर है इंदी असाम ठीक है जी, सो यहां पर एक फेस्टिबल सेलिब्रेट हुआ, मौंगीत फेस्टिबल जो कि यहां की पोटरी को मूजियम को, जो म्यूजिक को, आर्ट को, जो फूड को सबी चीज़ों को यहां पर सेलिब्रेट करते हैं ऑके, सो हमारे लिए इतना ही इंपोर्डेंट है जो यह फेस्टिबल है, कहां पर सेलिब्रेट हुआ इंदी असाम नेक्स्ट यहां पर देख लेते हैं असाम के वारे में कुछ फेक्टर असाम जो हमारी नोर्थ इस्ट की स्टेट है जो कि बाउंटरी शेकर का विद्धी नाचल परदेश यहां पर नागा लेंड, साथी में मनीपूर मिजोरम, तिरपूरा और महगालिया और साथी में बेस्ट बेंगोल और इंटरनेशनल बाउंटरी विद्धी बुटान और बंगलादेश यह रहा बंगलादेश के साथ इदर यह और बुटान के साथ नेक्स्ट भई अब कुछ और जो करेंट में रहा पहले जो असाम का बैवब पुर्ष कर दिया गया जो हाइस्ट सिवीरन अवोर्ड है असाम का किनको डक्टर तपन साकिया को जो कि फील्ड ओफ दी कैंसर केर के लिए काम करते थे देन जो असाम के को ने हिमंता बिश्वरा शर्मा उनके दोरा बताया गया अप्रूव किया गया जो इंडस्ट्रियल स्टेटर्स टू टूरिजम सेक्टर को क्योंकि यहां पर साम में टूरिजम को लेकर बहुसी साइट्स है काजिरंगा नेशनल पार्क, मानस नेशनल पार्क देने कमक्या देवी टेंपल जहां पर हम अमबाबुची फेस्टिबल सेलिब्रेट करते है ठीक है जहां पर बहुसी इंपोर्टन साइट्स हैं जो के हमारी टूरिजम को पर्स्टेक्टिव से इनके दोरा इंडस्ट्रियल स्टेटस दिया गया टूरिजम को जो असामी जो डिक्शनरी है हमकोश को अभी हाली में ब्रेल्स लेंग्योज में जो जहां पर इंट्रड्यूस किया गया था न्यू दिल्ली नेक्स्ट बई जहां पर उन्नोडियो नोदाई येक स्कीम है इसको परनाउंस कर लेना जहां पर येको और नोडियो और नोडियो ही एक स्कीम है जो के में लिए एक डिरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर करने वाली स्कीम थी इन दी असाम तो इसका फस्ट पेज तो पहले 2020 में स्टार्ट हुआ था अब इसका सेकंड फेज स्टार्ट होगा भई में लिए जो बूमेंज हैं कुछ जो एकनोमिकली वैकवर्ड क्लासिस से ब्लों करती हैं जो एल्डर मैंज हैं जो पिपल विद डिसिबिल्टी सबी को ये डिरेक्ट बेनिफिट प्रोवाइड करते थे इसके अंडर सो यहाँ पर सेकंड फेज में और भी यहाँ पर बेनिफिश्री आपको दिखाई देंगे अंडर दी साल्ट्री एक थेटर फेस्टिबल है जो के नेगरेट हुआ था इंदी असाम तन विद्ध्या रत जो स्कूल ओन दी वील एक कैम्पेन स्टार्ट हुआ था जो के हमारे एकनॉमिकली विकर किड्स के लिए जहां पर जो उनको प्रोपरली मिड़े मील प्रवाइड करेंगे जुनिफर्म प्रवाइड करेंगे टेक्स्ट बुक प्रवाइड करेंगे स्टूडेंट्स को ठीक है यह एक बस है बस में विद्या प्रवाइड की जाएगी सभी को नेक्स्ट सफाई करमचारी कमिशन यहां पर लाया गया जो के मेटरन्ती बेनिफिट मुनिटर करेगा ड्रग प्राइसिस को जो सबी हमारे सफाई करमचारीज हैं उनको राइड प्रवाइड करने के लिए हल्प करेगा नेक्स्ट बही यहां पर द्रगों जो पुलिस अकैडमी है इसका नेम चेंज हुआ था लचित बुरूम को जो हमारे बार्फुकन जो पुलिस अकैडमी के नेम से हुआ जो लचित बुरूम कमांडर थे और मुगल्स के खिलाफ इन्दी मेडिविल हिस्ट्री हम देखते हैं मुगल्स के खिलाफ इन्होंने जो एक एहम बुमिका निभाई थी जंग लड़ने के लिए जो इनको प्रोपरली मुगल्स को हरा दिया था वहां पर उस जंग में जो के उसके मुगल के कमांडर को थे रामक सिंख ठीक है जी जहांपर एक बैटल ओफ श्राइगाट हुई थी उसमें इनकी एहम बुमिका थी जहांपर आने वाल टाइम में जो भी हिस्ट्री में हिस्ट्री की बुक्स में इनको इनके जो एक लेक्चर को डालने की खोशी कर रहे है बई इनका एक चैप्टर जली टोल जली टोल क्या है एक अभी हाली में एक न्यू मैथड टु परडिउस शुगर बनाने का एक मैथड इंट्रिउस किया गया था वाई धी आई एटी गोहाटी के दुवरा जली टोल क्या है? एक शुगर अलकोल है जो कि हम from the natural product से बनाते हैं जहाँ पर जिना क्या करेंगे? जो हमारा शुगर केंट का बेस्ट होगा वहाँ से ये शुगर बनाने की खोशी करेंगे आप इसका नेम दियान में रखना जली टोल क्या था बैए? एक जो IIT गोहाटी के दवारा new method प्रड्यूस किया गया फार्दी शुगर की production के लिए शुगर के substitute बनाने के लिए ठीक है? दने यहां पर परम कमरूपर नाम का सूपर कम्प्यूटर भी लॉंच किया गया था बैदी माइटी के दवारा जो ministry of electronic and technology और अंडर दी नैशनल सोपर कम्प्यूटिंग मिशन के अंडर उसी के अंडर हमने परम अनन्त जो के इंदी IIT गोहाटी गांधी नगर में पारूल इंदी NIT तरलोचनपली में ठीक है? तो यहां पर यह नेकुरेट किया थे पारूल इंदी आईटी गोहाटी आईटी गांधी लगर एंड जो पारूल इंदी आईटी तरलोचनपली तमिल्लाडू में दन नमसाई declaration न्यूज में था भई और नाचल परदेश एंड असाम के बीच में हुआ था जो कि वहां के जो बोर्डर डिस्प्यूट है उनको लेकर दन गोमचा यहां की एक सिंबल है कल्चर का और इंटिटी ओफ दी असाम इसको जी टेग परवाइड किया था हाली में किन के दवारा जो जूनियर्ण मिनिस्टर ओफ कमर्स और इंडस्ट्री हैं भई पियूश को दन लोहित रीवर इसके ट्रिब्यूट्री है जिसके उपर बसा हुआ है बीजे हजारी का सेतू दन यहां पर ओमनन्दा टेमपल है जो कि ब्रहंपुतरा जीवर के अंदर एक आइलेंड है पीखुका आइलेंड दन डिगवोई जो ओल्डेस्ट ओएल फील्ड है कहां पर ह असाम का मख्या देवी डेमपल है अमबो बाची नाम का फेस्टिबल सेलिब्रेट करते हैं यहां पर दन वहीं काजिरंगा प्रजेक्ट इंट्रियूस किया गया था अंडर दी असाम प्रजेक्ट ओन दी फोरेस्ट एंड बायोडवस्टी कंजर्वेशन के लिए इसके अं वारे वन होर्न रहानों पाये जाते हैं दी काजिरंगा नेशनल पार्क सो में लिए उनके जो होन है ठीक है उनको पुछान की लाइफ को प्रिटेक्ट करने के लिए उनके हों को जला कर एक स्टैच्टू बनाए गए थी मिस कि अनकी दिखा रहे हैं लोगों को बी इनकी को लिए इंपोर्टनेंस नहीं है इनको मत मारो जो जोने दू जीने दो किड़को जो वन रिहानो्स हैं जो की काजी लगा में में लिप आ जाते हैं देन ब्राक बुवान एक वालाइस सेंच्ड्री जू जो के ब्राक बैली में इंदी जो जहांपर असाम है तो ठीक है जी ओंदी ब्राक रिवर एंडर सुनाई रिवर जहां से बहती है इसके बीच में बसी हुई है ब्राक बूवान बाइलाव सेंचुरी जहां पर में लिए साम मकाव मुंकी जहां पर पाई जाती है नेक्स्ट यहांपर रिजनल ओफिस ओफ इंप्लोईईज प्रोविडेंट फंड ओर्गनाजिजेशन यह कहांपर एनगरेट हुआ अलबर इंदी राज्यस्तान में किन के दिवारा जूनियन लेवर और इंप्लोईमिन मिनिस्टर वपिंदर जादव के दिवारा जो के हल्प करेगा हमारे वर्कर्स को EPFO क्या होता है मेंली जो हमारे एकोशी भी और्गनाजिजर सेक्टर में काम कर रहे हैं देन हमारे जहांपर क्या करेंगे पहले आपकी सेलरी में कुछ परसेंटेज आपकी कटेगी जो सेलरी आपकी कटेगी देन उतने ही परसेंटेज जो गोर्मे में add करेगी then उसके उपर interest लगेगा then आपको provide करेंगे last में ठीक है जी as a retirement policy के तरह इसको हम मानते है so इसके लिए जो benefit मिलेगा राजस्तान के आसपास के जो area है यहां पर भारतपूर दोलपूर जो भी आँपर जो हमारे workers काम करते हैं 2 लाग के approach ठीक है जी next यहां पर दिल्ली most polluted city in the India जी दो एर बाइस में एक रिपोर्ट release हुई थी उसकी रिपोर्ट रिलीज हुई दो एर बाइस की उसमें दिल्ली रहा टोपर किसमे in the most polluted city की list में second number पर फ्रीदाबाद इंदी हर्याना, third पर UP का गाजयाबाद बाइ जहां पर ना जो PM 2.5 PM 10 जो हमारे जो इनके लेवल को चेक करते हैं में ली, जहां पर ना देखो जो PM 2.5 का लेवल है more than double है इंदी दिल्ली और साथ ही में जो average है highest average है, P10 जो concentration की, जो यहां पर जो हमारे central pollution control board उनके द्वारा यह data release किया गया था अब देखो भी, इसके बारे में कुछ factor देखेंगे, तो जहां पर बता रहे हैं जो PM 2.5 pollution है, जो इसके जो particles है 2.5, जो diameter होता है उनका जो national, जो हमारे capital है, न्यू दिल्ली में जो यहां पर इसकी जो reduce हो जुके है, 7% in the 4 years, लेकिन आने वाले time में हमें होर improvement की ज़रूरत है भाई देखिए, अब यहां पर हमारे India की, जे इस list में 3 cities है, एक तो दिल्ली जो इडिया में है दन कोलकेता जे हमारा prana data लगता है भाई जे इसको छोड़ 2 years जे हमारी prana data है इसका मेंली तो यह दे आमें रखना जे सभी list है हमारी, next जहांपर चलते है National Clean Air Program जे launch किया गया था by the government of India 2019 में, क्यों किया गया था भाई जो के air pollution को टेकल करने के लिए जहांपर target था 20 to 30% हम reduce करेंगे particulate matter को जो के mainly by the 2024 तक जे target था हमारी 20 to 30% decrease करना था PM को by the 2024 तक लेकिन हाली में हमारी government के दवरा इन्दी September 2022 में इसको target को increase किया गया, means कि target रखागा 40% हम reduction करेंगे इन्दी particulate matter को means कि 2.5 and 10 को by the 2026 तक जे तो target हुआ, अब यहांपर एक NCAP जो National Clean Air Program में एक tracker launch किया गया था by the carbon copy and साथ में respire living science के दवरा जो के maastra based एक company है जो mainly track करेंगे कैसे हमारी इंडिया में improvement हो रही है air quality को लेकर ठीक है जी यहांपर हमारी बहुत सी cities हैं अभी भी इसके अंडर हैं भी properly हमारी जो meet नहीं कर पा रही हमारी targets को ठीक है जी air quality को लेकर जो particulate matter है जो आपर solid particles होंगे साथ में local droplets होंगी जो PM10 यह क्या है इसको हमारे अंदर inhale कर सकते हैं और साथ में 10 mm से लेकर इनका जो diameter होगा 10 mm होगा जो उससे कम होगा और 2 PM 2.5 में क्या है जहांपर 2.5 mm जो उनका diameter होगा that's why जो हमारे अंदर जाकर हमें lungs की problem कर सकते हैं इसके source क्या है construction sites हो गई हमारे industries हो गई जो power plants हो गई साथ में sulfur dioxide and nitrogen oxide जो इसके main कारण है इस pollution को फलाने को लेकर जो PM10 and PM2.5 particles को हमारे environment में release करने को लेकर so next बही यहांपर state of global air on the air quality एडिक एक report आई थी पहले यहां पर जे report न यह रही जहां पर निखाई दे रही आपको जे report वो जहां पर न क्या करें न्यू दिल्ली एड कोड़कता रहते टोप पर फस्ट और सेकिंड नमबर पर इंधी वर्ड जो के हमारे प्रूशन जो एर क्वालिटी को लेकर और आपको 22-22 का data अब पहले प्रान हो जुका लेकिन अब तो जहां पर क्या पता new आ जाए अब आने वाले time में so that's why एक बात दियान में रखना अगर option में आ गया दन टिक लगा सकते हो नहीं तो new data आ जाएगा 22-23 का so वो इंपोर्टर हो जाएगा हमारे लिए so next चलते है जहा आपर तहीमतन जो हमारे उदवा दिया तहीमतन उदवा दिया आनकी हाली में डेथ होई जो के हमारे father of laparoscopic surgery के माने जाते हैं so laparoscopic surgery को हम क्यों जल्द करते हैं mainly जो भी हमारी women's है जिनके baby नहीं हो पाता then उस तुरान इसको जूज़ किया जाता है ठीक है जी first time जो surgery in Indian के द्वारा इंट्रेड्यूस की गई थी 1972 और इसको perform भी किया गया था है 1990 में ओके देन यहां पर award इनको मिला पदम बूशन अवर्ड 2017 में और दोयर दोयर में इनको award मिला पदम शिरी तो ये रहे भई हमारे ये तिमतन उदबादिया नेक्स्ट शरत जादव ज्यूज में थे जी कोण अब यह एक politician थे हाली मिन की death हुई पहले जी राष्ट्री जनता पार्टी से बिलों करते हैं में ली पहले इनके दवारे एक party बनाई गई थी जिसका नाम है लोखान लोखनातर्क जनता पार्टी ठीक है जी इसके बाद मे जी इसका merger हो गया विद्धी राष्टी जनता पार्टी के साथ जी रहे हैं हमारे politician है आप से डिरेक्ट पूछेंगे क्या कौन सी field से बिलों करते हैं politician है, singer है जा कोई dancer है जाने यहाँ पर कोस्टांतीन जो कोस्टांतीन है यह क्या है एक former land last king थे ग्रीस के हाली मिन की death जो लंपिक्स के mainly origin जहां से पाए जाते हैं इंदी ग्रीस, so next one, शुर्षरीता symphony of ganga, यह को हमारा event हुआ था, एक ठीक है जी cultural event है, program हुआ था, क्यूं हुआ था, mainly इंदी बारनसी में हुआ, फार्दी जो आपको पता होगा MP ganga, एक ganga बिलास नाम की cruise हमने launch किया भी हाली म जो हमारे PM बोधी के दवारे सको flag off किया गया था, so यह 51 डे का event है जो हमारे tour को करेगी, जो 51 डे का tour करेगी, और साथी में UP, बिहार, बंगलादेश और असाम को complete करती हुई जाएगी, so अच्छा event है हमारे tourism sector को boost करने में help करेगा, साथी में हमारे inter culture को भी यहां पर promote करने म help मिलेगी, okay जी, so यहां पर बहुत सी faculties प्रवाइड कर रहे हैं, जैसे के gym होगा, साथी में proper TV वगारा faculties यहां पर प्रवाइड की जाएंगी under this crew, so इसकी जो cost बढ़ रही है per person, बहुत यादा है, इसकी most costly है जी, 20 to 30,000 per day के प्रोक्स की cost बढ़ेगी, so अगर जाना हो तो प्लीज, दियान में रखना, एक साल पहले इसको बुक करा रवा लेना, so next चलते हैं बई, अब कुछ और फेस्टिबल थे, जो न्यूज में थे, military tattoo and tribal dance festival न्यूज में था, जो के ministry of defense और साथी में ministry of tribal affair के दवरा celebrate हुआ, कब only 23rd January, 23rd January को हम क्या celebrate करते हैं बई, जो हमारे नि साथी में जो हमारी culture heritage है, जो के हमारे इंडिया की uniqueness है, जो के diversity भी है, जहां पर लोग इकठा भी रह रहे हैं, so इसको साथी में हमारा objective है, जो हमारी bravery थी, हमारी नेताजी शपाशंदर बोस की, उसको यहां पर celebrate करना, दन बई, यहो कुछ और festival हैं जैसे के मादम नरायन festival जो के नेपाल में celebrate हुआ, सरंग festival न्यूज में था, जो के आयाटी मदरास के द्वारा celebrate हुआ, जारखंड में शिरोल festival celebrate करते हैं, जो के biggest nature festival है, नेक्स्ट महारास्टरा में काडा गोडा festival जो के tourism को boost करने के लिए नियर दी मुंबई, नेक्स्ट अयानूर अमानूर नाम का festival जो के कोटा ट्राइब के द्वारा celebrate होता है, इन दी नील ग्रीज, नील ग्रीज कहां पर है, उन दी confluence of best guards and eastern guards, यहां पर मद्यापरदेश बता रहे हैं, वो गोरिया एक festival celebrate करते हैं, बील ट्राइब के द्वारा, मेली जो बील ट्राइब है, विद दी अन दी एरिया फ मद् रात में celebrate हुआ, 2023 में international kite festival, जो के हमारे culture को promote करने को लेकर, तन 36 गड़ में चिर्चिरा festival, दन सिकी में लोसार और लोसांक festival, most important है भई, अभी हाली में जो SSC के shift हुई थी, यहां पर इसको पूछा गया था, दन असाम में, जो कमक्ख्या देवी temple है, अमबो बाची festival celebrate करते है साथी में वियू festival, नेक्स्ट नागालेंड में होर्नविल festival, जो के एक word है भई, वहां पर पाई जाती है, तन मनीपूर में शिंगाई festival, जो के एक डियर है, डांसिंग डियर जिसको कहते हैं, जो के में लिए पाया जाता है, अन्दी कैमबूल नैम्जो नेशनल पार्क, ज यहां पर मुधिराम जात्रा फेस्टिबल सेलिब्रेट करते हैं, जो में लिए हमारी तिलंगाना की सेकिंड लाजस्ट ट्राइब है, कोहा ट्राइब के दौरा इसको सेलिब्रेट किया जाता है, इन्दी तिलंगाना, सो आप इनको एक दो वार रीड कर लेना, इंपोर्ट जी, सो चलते हैं, नेक्स्ट यहां पर, अरोगया मेत्री प्रजेक्टर लाँच हुआ भाई दी, पी एम मोदी कहां पर हुआ भाई, जो बॉइस ओफ ग्रूप, जो साउथ वर्चर समिट हुई थी, इंडिया में, सो यहां पर सेलिब्रेट, जहां पर हमारे मोदी जी ने क करेंगे, साथी में, सेंटर ओफ एक्सलेंस हम जहां पर प्रवाइड करेंगे, मींज के बनाने की कोशिश करेंगे अने वाले टाइम में, ता जो हमारी जो डिवल्पिंग कंट्रीज हैं, उनको हम हम हेल्प कर सकें, जहां पर बताया गया, भी ग्लोवल साउथ साइंस और जो के हमारे एक्सपरडाइज को शेर करने के लिए, साथी में ग्लोवल साउथ सेंटर ओफ एक्सलेंस को हम बनाएंगे वादी रिसर्च परपेस के लिए और डिवल्प्मेंट के लिए हमारे सलूशन को, नेक्स्ट यहां पर साथी में ग्लोवल जंग डिपलोमेट फोरम क इंट्रड्यूस करेंगे, जो के हमारे कनेक्ट कर पाएंगे जूथ फुल जो ओफिसर्ज को विद्धी फोरन, टू दी फोरन मिनिस्टर के साथ हो, जो यहां पर देखो जो ब्वाइस ऑफ गलोवल साउथ बर्चल समिट हुई, जो मेली इंडिया में कंड़क्ट की गई, यहां पर 120 कंट्रीज ने पार्टी स्पड़ किया बई, जो इसकी थीम क्या है, जूनिटी टू, जूनिटी ओफ ब्वाइस, जूनिटी ओफ परपल्स, फो इंपोर्टन है, नेक्स्ट बई, यहां पर इंपोर्टन परसनलेल्टी हैं, जो के गेम से बिलोग करते हैं, किसी में जो गोल्ड मेडल जीता हैं, इन्होंने नेशनल्स के चैंपिंशिप में, जो कि जम्बू में डगट हुई थी बई, जे रही गेम वो, जे किक बोक्सिंग वगएरा जहां पर जी सभी कुछ है, जम्बू और कश्मीर इस जो इवेंट में टोप पर रहा, सैकंड नंबर पर रहा, अंदराप्रदेश और थर्ड पर रहा, उडिसा, नेक्स जी, कोप 28, जैसे आपको पता होगा, कोप 26 काहां पर हुई थी इन्दी ग्लासको, ग्लासको काहां पर है, स्कोड लेंड में, स्कोड लेंड किसकी पार्ट है भई, युके का, जुनाइट किंग्डम का, यहां पर हमारे निरेंदर मोदी जी की दवारा, वन सन, वन वर्ल्ड, वन ग्रिड नाम का केम्पेंग भी स्टार्ट हुआ था, means के हमारे जो सन के साथ, जो हम ऐसा ग्रिड बनाएंगे, ओल ओवर दी वर्ल्ड, जो के, कनेक्ट करेगा वर्ल्ड को, और सन की इनर्जी को हम ट्रांसफर कर पाएंगे यह बात हुई लेन कोप 27 कहां पर हुई थी इंदी एजिप्ट अब जो हमारी कोप 28 है कहां पर होगी इंदी UAE ओके जी यहां पर जो डक्टर सुल्तान एहमद अल जबीर है जो के यहां पर मिनिस्ट्री ओफ इंडस्ट्री एंड अडवांस टेकनलोजी को संबाल रहे हैं जुए ही कि यहां पर जे इसके प्रेजिडेंट स्लेक्ट किये जा जो किया है बई जो यहां पर जे मीट हुई दी 22 में इंदी एजिप्ट अब देखो UAE के बारे में कुछ फ्यक्ट UAE इंडिया सबसे पहली जो हमारी इंटरेशनल आयेटी को इंट्रड्यूस करेगा कहां पर करेगा इंदी UAE जो वर्ल्ड की सबसे पहले डिजटल जो पार्लिमेंट मींज की पेप्रलेस पार्लिमेंट एंट्रड्यूस करने वाली कंट्री कों सी UAE ठीके जी तो आपको पता होगा जो स्टेट जो होगा जो हमारी मुजियूम फ्यूचर आप पर नेगरोट किया गया था ओके जो चलते हैं लेक्सट और आपको पता होना चाहिए I2U2 इंडिया इसराइल UAE एंड साथ ही में USA एक हमारा बेस्टन कोवार्ड है यह जहां पर इसके अंडर इन्हों ने बताया था UAE इंडिया में इंडवेस्ट करेगा किसको लेकर फूड प्रसेसिंग को लेकर ओके जी सो नेक्स्ट यूगांडा न्यूज में था क्योंकि यहां पर इवोला डजीज आउट ब्रेक हुआ था इसका एंड डेक्लेयर कर दिया गया है बाइदी डावल जू एच्चो के दव Ebola है, hemorrhoganic, hemorrhogagic, favor कहते थे जो के एक rare, severe and fatal disease है जो के human के에 अंड़र बाई आती है बाई जिकावर हुए थी नाइनीरी सेम्टी सेफिक्स में जो के नियर दी Ebola जो फॉस्ट इसका केस दिखाई दिया था इन्दी गोनिया जो के एक अफ्रिकन कॉंटिनेंट की कंट्रीज है सभी ठीक है जी सो दिसम्बर 23 में इसका केस दिखाई दिया था और यब यह फ्रोपरली वहां पर खत्म हो चुका है इन्दी जुगांडा अब डावल जुच्च के बारे में फेक्ट देखनें बनते हैं एक यहां पर सिक्स इसके रिजनल ओफिस हैं ओके जी जो साथी में 150 जिसके फील्ड ओफिस है वर्ल्ड वाइड में इसके हेड़कॉर्टर कहां पर हैं दी जनेवा स्विजर लैंड में फॉंड कब हुआ था 7 अप्राइल 1948 को तब ह हम सेलिबेट करते हैं उन्दी 7 अप्राइल एजा वर्ल्ड हैल्थ डे देन भई फाउंड गिया यह था जुनाइटर स्टेट्स ओप अमेरिका यूके साथी में ब्राजिल फ्रांस टर्की देन होर भी कंट्रीज थी जहां पर पेरेंट और्गनेशन कौन से है जुनाइटर के लिए इसको मिला था बाई जो के एक जहां पर डिपार्टमेंट ओफ कम्यूनिटी मेडिसन एंड स्कूल्स ऑफ पब्लिक हेल्थ जो कहां पर है इंदी चंडिगड कहां पर पोस्ट ग्रेजुएट इंस्ट्टूड अफ मेडिकल एजूकेशन एंड रिसर्च में है जिस इसका ठीक है जी देन साथी में आशा वर्कर्ज को इनोंने जहां पर ओनर किया था जो के उनके कंट्रिवूशन के लिए देन डावल जू एच्चोंट साथी में जुनिसेफ जुनाइटर नेशन चाइल्ड फंड के दिवारा एक जहां पर रिपोर्ट रिपोर्ट रिलीज प्यूश कोईल के दवरा इसकी फुल फॉर्म इंपोर्टेंट है मनीटरशिप एडवाइजरी असिस्टेंस रिलाइंस एड ग्रोथ तो यहां पर मेली हमारे स्टार्ट अप्स को लेकर है जो स्टार्ट अप्स को हम कैसे फैसिलेट कर सकते हैं उनको कुछ फेकल्टी इसकी फुल फॉर्म इंपोर्टेंट है जो के स्टार्ट अप्स को लेकर है ठीक है जी सो चलते हैं सो आज की वीडियो जहें तक कंप्लेट है वीडियो में कुछ अच्छा लगे तो लाइक कर देना और कोई भी आपको डाउट लगा तो कोई परिशानी लगी तो प्लीज म हमारे लिए मोस्ट इंपोर्टेंट है क्योंकि अगर हमें गलतियां में पता चलेंगी तिन उसको हम खत्म करने की को हम स्लूशन लाने की कोशिश करेंगी तो मिलेंगे ऐसी ही नेक्स्ट वीडियो के साथ टॉन्ट फोगेट टू सब्सक्राइब आवर यूट्यूब चैनल साथी में लाइक और शेयर भी कर देना मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ बाई बाई